Healthy masturbation. Healthy masturbation मतलब ऐसा मास्टरबेशन जो आपकी फिजिकल लाइफ, आपकी इमोशनल लाइफ, आपकी मेंटल लाइफ, आपकी सेक्सुअल लाइफ, आपकी पिनाइल हेल्थ को डैमेज नहीं कर रहा। और ऐसा हेल्दी मास्टरबेशन क्या है, ऐसा हेल्दी मास्टरबेशन की frequency क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन उठता है कि सर मास्टरबेशन कितनी बार हफ्ते में कर सकते हैं? मास्टरबेशन से नुकसान हो सकता है, पेनिस ढीला पड़ सकता है, वेन्स कम हो सकती है, सिकुड़न आ सकती है, कलर चेंज, सीमन पतला होना, नाइटफॉल होना, धात होना। बहुत पेशेंट कमेंट करते हैं कि डॉक्टर साहब तो सर्जरी की बात करते हैं। मैं सर्जरी की बात नहीं करता, मैं बात करता हूँ इलाज की। अगर मास्टरबेशन जो है उसको आपको सेक्स से कोरिलेट करना है। हमको मास्टरबेशन में जितना हो सके सेक्स या एक इंटरकोर्स को स्टिमुलेट करना है। It is stimulation. हाथों को गर्म कर लीजिए ताकि आपके जो लिंग को एक नेचुरल योनि की फीलिंग आए। क्या मास्टरबेशन हेल्दी है या मास्टरबेशन खराब है? हर आदमी ने अपनी लाइफ में मास्टरबेशन किया है और अगर कोई आदमी बोलता है कि उसने मास्टरबेशन नहीं किया तो वो झूठ बोल रहा है। तो कैसे पॉसिबल है कि जो एक्टिविटी हर आदमी ने करी हो उसमें कुछ मरीज तो बीमार हो जाए और कुछ लोग नॉर्मल चले? हो सकता है कि जो मास्टरबेशन आप कर रहे हो वो ठीक ना हो, या हो सकता है सही तरीके से ना कर रहे हो जिस कारण से आपको नुकसान हो रहा है। या अगर आप यंग हो और अभी आपने मास्टरबेशन के आनंद लेने शुरू किए हैं, ऑब्वियसली मास्टरबेशन hilana बहुत आनंददायक होता है, आप ऑर्गेज्म कर रहे हो, एंजॉय कर रहे हो, तो डेफिनेटली और और करने का मन करता है। पर मास्टरबेशन हेल्दी है, मास्टरबेशन बीमारी नहीं है, पर एक सीमा तक, एक लिमिट तक। मैंने कभी भी नहीं बोला किसी वीडियो में कि मास्टरबेशन से नुकसान नहीं हो सकता। मास्टरबेशन से नुकसान हो सकता है, पेनिस ढीला पड़ सकता है, वेन्स कम हो सकती है, सिकुड़न आ सकती है, कलर चेंज, सीमन पतला होना, नाइटफॉल होना, धात होना, बहुत कुछ हो सकता है। पर अगर आप हेल्दी मास्टरबेशन या मास्टरबेशन में हेल्दी तरीके से कर रहे हो तो आपको नुकसान नहीं होगा। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि मास्टरबेशन का हेल्दी तरीका क्या है, क्या गलतियां नॉर्मली यंग एज में लोग कर जाते हैं जिस कारण से उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। और इस वीडियो में मैं आपके ये जो मास्टरबेशन से रिलेटेड मिथ है हो सकता है कुछ तरीके से सॉल्व करूं। मैं हूं Dr Vijayant Govinda Gupta, नई दिल्ली इंडिया में एक एंड्रोलॉजिस्ट। एंड्रोलॉजिस्ट मतलब कि पुरुष रोग विशेषज्ञ, मतलब ऐसा डॉक्टर जो मेंस हेल्थ या पुरुषों में होने वाले रोगों का ट्रीटमेंट करता है, चाहे वो रोग पेनिस से हो, टेस्टिस से हो, बच्चों से हो, सेक्स से हो, इरेक्शन से हो, अर्ली डिस्चार्ज से हो या मास्टरबेशन या धात से हो। एंड्रोलॉजी एक स्पेशलाइज्ड फील्ड है, इसमें एमबीबीएस करना पड़ता है, उसके बाद एमएस या सर्जरी करनी पड़ती है, फिर एमसीएच करना पड़ता है। तो एक यूरोलॉजिस्ट ही इसको बेटर मैनेज कर सकता है और काफ़ी सालों में पढ़ाई करने के बाद जाकर ये प्रॉपर एक ट्रीटमेंट मिलती है। एंड्रोलॉजिस्ट में सेक्सोलॉजी भी एक पार्ट है। सेक्सोलॉजी मतलब यौन क्रीड़ा या सेक्स के बारे में एक डॉक्टर, पर सेक्सोलॉजी में डिफरेंट डिफरेंट पैथीज आती है। मेरी कोशिश ये है कि मैं इवन दो मैं सर्जरी करता हूँ, मेरे पास कई बार पेशेंट कमेंट करते हैं कि डॉक्टर साहब तो सर्जरी की बात करते हैं। मैं सर्जरी की बात नहीं करता, मैं बात करता हूँ इलाज की। अगर आपका इलाज नेचुरल हो सकता है तो बेस्ट है, मैं एडवाइस करता हूँ। वेरिकोसील हो, स्पर्म हो, इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो, मेरे पास नेचुरल ठीक होने से लेकर सर्जरी तक इलाज है। आपको अगर इलाज की ज़रूरत है तो आपके लिए सही इलाज क्या है वो डिसाइड आपको करना है, डिपेंडिंग ऑन अवेलेबिलिटी। पर आपके लिए सही इलाज डिसाइड करने में मैं हमेशा आपके साथ हूँ, हमेशा आपकी हेल्प के लिए हूँ। तो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपको मेंस हेल्थ से रिलेटेड जितनी भी अच्छी इंफॉर्मेशन है, साइंटिफिक इंफॉर्मेशन है, एक्यूरेट इंफॉर्मेशन है, आसान शब्दों में मिलेगी। हर किसी का अपना व्यू हो सकता है, हो सकता है किसी पैथी में एक अलग व्यू हो, हो सकता है किसी पैथी में कोई अलग व्यू हो। मैं हर वीडियो बनाने से पहले, आप तक इन्फॉर्मेशन लाने से पहले अपनी रिसर्च पूरी करता हूँ। मेरी पंद्रह साल की पढ़ाई है, हज़ारों मरीज ठीक किए हैं, पर उसके बाद भी कोई वीडियो बनाता हूँ तो उसमें डीप रिसर्च करता हूँ ताकि आप तक हमेशा अच्छी knowledge, accurate knowledge, scientific knowledge ही पहुँच पाए। तो आओ स्टार्ट करें। तो मास्टरबेशन एक हेल्दी हैबिट है, मास्टरबेशन बीमारी नहीं है। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, वो आप देख सकते हैं। डिटेल में डिस्कस किया है कि मास्टरबेशन दिक्कत नहीं करता, पर healthy masturbation, healthy masturbation मतलब ऐसा मास्टरबेशन जो आपकी फिजिकल लाइफ, आपकी इमोशनल लाइफ, आपकी मेंटल लाइफ, आपकी सेक्सुअल लाइफ, आपकी पिनाइल हेल्थ को डैमेज नहीं कर रहा। और ऐसा हेल्दी मास्टरबेशन क्या है, ऐसा हेल्दी मास्टरबेशन की frequency क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन उठता है कि सर मास्टरबेशन कितनी बार हफ्ते में कर सकते हैं? आप ऑन एवरेज अगर हेल्दी है, एक्सरसाइज करते हैं, अपनी आप डाइट अच्छी रखते हैं, अपनी बॉडी वेट ठीक रखा हुआ है, पिनाइल मसाज करते हैं, स्क्वाट्स करते हैं, अपने हार्मोन लेवल अच्छे करते हैं, तो और आप मैरिड नहीं हैं, तो डेफिनेटली शरीर में ऊर्जा होगी, शरीर में आनंद आएगा, शरीर के अंदर उत्तेजना आएगी, मॉर्निंग इरेक्शन आएंगे, नाइट इरेक्शन आएंगे, किसी लड़की को देख के या किसी पार्टनर को देख के उत्तेजना होगी, नाइटफॉल होगा, धात निकलेगी, हो सकता है। तो एक हेल्दी आदमी चाहे तो हफ्ते में दो से तीन बार मास्टरबेशन कर सकता है मैक्सिमम। अगर आप हर रोज़ मास्टरबेशन कर रहे हैं तो भी पॉसिबल है। अगर आप हेल्दी है, बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी करते हैं, बहुत एक्सरसाइज करते हैं, आपकी जस्ट शादी होने वाली है या आपके लाइफ में कोई पार्टनर है और आप उससे सेक्स नहीं कर रहे, तो डेफिनेटली हो सकता है कि आपको ज़्यादा भी करना पड़े। पर नॉर्मली हफ्ते में दो से तीन बार अगर आप मास्टरबेशन कर रहे हैं तो वो हेल्दी है। पर ऐसा कोई फिक्स नंबर नहीं है। कुछ मरीज़ ऐसे भी है, मरीज़ मतलब कुछ व्यक्ति ऐसे भी है जो दिन में दो बार भी करते हैं और हेल्दी रहते हैं, और कुछ ऐसे भी है जो हफ्ते में एक बार करते हैं तब भी उनको बहुत वीकनेस, बहुत टायर्डनेस, बहुत फटीग महसूस होता है। तो सही frequency आपको डिसाइड करनी है। पर अगर आप मास्टरबेशन करने के लिए अपनी सोशल लाइफ, अपनी एजुकेशनल लाइफ, अपनी पढ़ाई, अपना करियर, अपनी सेक्स लाइफ, अपनी जैसे फॉर एग्जांपल एक आदमी है जो वाइफ से सेक्स नहीं करता पर मास्टरबेशन रोज़ करता है, अनहेल्दी है। एक व्यक्ति है जो सोने के लिए, टेंशन रिलीव करने के लिए आधे खड़े लिंग को भी हिला हिला के सो रहा है, गलत है। एक बच्चा है जो अपनी स्कूल की पढ़ाई छोड़कर सारा फोकस मास्टरबेशन पे कर रहा है, गलत है। एक व्यक्ति है जो मास्टरबेशन करने की वजह से इतना इमोशनली एम्बेरस्ड है या इतना शाई फील करता है कि अपनी सोशल लाइफ ख़राब कर रहा है, किसी लड़की से मिलने को राज़ी नहीं है, किसी जाने को राज़ी नहीं है, अनहेल्दी है।
अगर आपकी married life, social life, physical life, mental life, emotional life को कोई हार्म नहीं हो रहा और आप मास्टरबेशन की एक पर्टिकुलर frequency से हेल्दी महसूस करते हैं तो ज़रूर कीजिए, पर कोशिश कीजिए उसको थोड़ा कम करने की। यंग एज में ज़्यादा होते हैं ज़्यादा कर सकते हैं, आगे वाली एज में धीरे धीरे कोशिश कीजिए उसको कंट्रोल करने की। सेकंड क्वेश्चन उठता है कि सर मास्टरबेशन का हेल्दी तरीका क्या है? मास्टरबेशन जो है उसको आपको सेक्स से कोरिलेट करना है। हमको मास्टरबेशन में जितना हो सके सेक्स या इंटरकोर्स को स्टिमुलेट करना है। It is stimulation. Stimulation मतलब कि जो एक नेचुरल क्रिया है हमको उसको उसकी तरह या उसकी सिमिलैरिटी से करना है। तो नेचुरल जो सेक्स होता है, नेचुरल इंटरकोर्स होता है, उसमें कई पार्ट्स होते हैं। जो मास्टरबेशन है वो आप एक पॉर्न वीडियो या अपनी इमेजिनेशन को इस्तेमाल करके इरेक्शन लेके आ रहे हैं और स्टिमुलेट करके अपने आप को डिस्चार्ज कर रहे हैं और अपनी सेक्स का एक आनंद लेने की कोशिश कर रहे हैं। नेचुरल इंटरकोर्स में सामने वाला पर्सन है, उसकी स्मेल है, उसका कलर है, उसका टेस्ट है, उसके साथ एक आपका जो रिश्ता है वो है, इमोशंस भी है, म्यूजिक भी है, लाइट भी है, प्राइवेसी भी है, योनि भी है। तो एक नेचुरल सेक्स को तो डेफिनेटली मास्टरबेशन कभी भी स्टिमुलेट नहीं कर सकता, पर आप कोशिश कर सकते हैं कि अपने मास्टरबेशन को एक नेचुरल स्टिमुलेशन की तरफ लेके जाए। कैसे? Warm room, warm hands, good moisturiser, full stimulation. Full stimulation मतलब आपको जल्दबाजी में नहीं निकालना है, आपको अपने आप को फुल्ली स्टिमुलेट करना है। आपको चाहिए कि आपकी बॉडी इंटरकोर्स के लिए फुल्ली तैयार हो, आप इरेक्शन के फेज़ फाइव में चले जाओ, जो आपका लिंग है वो पूरी तरीके से हार्ड हो जाए, पूरी तरह से स्टिमुलेट हो जाए, पूरी तरह से उत्तेजना बन जाए, आप फुल्ली इन्वॉल्व हो। सेकंड, जल्दी नहीं करना, आराम से करना है, अपना टाइम लेके करना है। प्राइवेसी मेंटेन करना ज़रूरी है। छुप के कर रहे हैं, बाथरूम में कर रहे हैं, कोई डिस्टर्ब कर रहा है, टीवी कर रहे हैं, छोटे बच्चे हैं, पेरेंट्स आ जाएंगे, घर पे कोई देख लेगा, आपको पूरा स्टिमुलेशन नहीं है, मोबाइल फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई, वाईफाई ख़त्म हो गया, पॉर्न रुक गया बीच में, नहीं नहीं है, छोड़ दीजिए, अवॉइड कर लीजिए, कभी और कर लेना। पर अपने आप को फुल्ली स्टिमुलेट करना, पूरी प्राइवेसी में करना, पूरी तरीके से गर्म होना, पूरी तरीके से तैयार होना बहुत ज़रूरी है। फिर टेक्निक, हाथों का इस्तेमाल करिए। सबसे पहले अपने पेनिस की हाइजीन को प्रॉपरली मेंटेन कीजिए। कई बार मास्टरबेशन करते हुए आप रियलाइज़ नहीं करते कि आपको फिमोसिस है, स्किन जा नहीं रही है, हाइजीन नहीं है, पेन हो रहा है, स्मेगमा है, कलर डिस्चार्ज है, यूरिनेशन नहीं किया हुआ है, तीन चार बार सेम कपड़ों में मास्टरबेशन कर रहे हो, कच्छे गंदे हो गए हैं, सफाई नहीं रखते हो, धोते नहीं हो, चेंज करो। हाइजीनिक, पेनिस साफ होना चाहिए, स्किन पूरी खुलनी चाहिए। स्किन खुलेगी तो ही पूरा इरेक्शन आएगा, तो ही पूरी स्किन पीछे जाएगी, तभी पूरी मास्टरबेशन कर पाओगे।
हाइजीन हो, लिंग साफ हो, पेशाब करके आओ। मास्टरबेशन के इमीडिएटली बाद पेशाब करने जाओगे प्रोस्टेटाइटिस होगा, इन्फेक्शन होगा। पेशाब करिए, रिलैक्स कीजिए, प्राइवेसी लीजिए, टाइम लीजिए, लिंग को पूरी तरह इरेक्शन कीजिए। हो सके तो थोड़ा गर्म तेल या ऑयल या मॉइस्चराइज़र इस्तेमाल कीजिए, हाथों को गर्म कर लीजिए ताकि आपके जो लिंग को एक नेचुरल योनि की फीलिंग आए। आप ठंडे हाथ से, बिना मॉइस्चराइज़र के हाथ से, गंदे से पेनिस में फाइमोसिस के साथ सिर्फ उसको थोड़ा सा हिला रहे हैं, वो कोई सही तरीका नहीं है। आपकी बॉडी रिट्रेन हो जाएगी, आपकी बॉडी को लगेगा कि यही हार्डनेस होती है, यही सेक्स होता है, योनि ऐसे ही होती है, वो फिर नेचुरल सेक्स के टाइम कैसे तैयार होगी। आप जब एग्ज़ाम की तैयारी करते हो तो आप एग्ज़ाम को कोशिश करते हो कि एज ओरिजिनल या जितना अच्छा एग्ज़ाम हो उतना अच्छा आप तैयारी करते हो। आप वैसे तो लाइट लाइट करो, एग्ज़ाम आ जाए टफ तो क्या होगा, सेम चीज़ इसमें है। तो अपने आप को आपको तैयार करना है। फिर गलत टेक्निक्स, गलत टेक्निक्स मतलब रगड़ना, पेनिस को दबाना, इजैकुलेशन ना होने देना, ज़बरदस्ती पेनिस को बेंड करके नीचे डाउन करना, पेनिस की जड़ को क्रश करना, प्रॉपरली पूरे ग्लांस पे ना काम करके सिर्फ जो ग्लांस की टिप है सिर्फ उसको हिला के उसको मास्टरबेट करना। तो गलत टेक्निक नहीं करेंगे, जो आपकी एक स्ट्रोकिंग मोशन है, जो आपकी एक पेनिस की मूवमेंट है, उसको फॉलो करेंगे। स्टॉप स्टार्ट, कोशिश करेंगे कि मास्टरबेशन में अपना टाइम बढ़ाओ। ज़रूरी नहीं कि आपको 15 सेकंड में ही काम करना है, अपने टाइम को धीरे धीरे बढ़ाइए। कोशिश कीजिए एटलीस्ट 5 से 7 मिनट तक अपनी बॉडी को इरेक्शन मेंटेन करके एजैकुलेशन करने में। एजैकुलेशन पूरा कीजिए। एजैकुलेशन पूरा करने के बाद भी इमीडिएटली अपने स्टिमुलेशन को ऑफ नहीं करना। एजैकुलेशन करने के बाद भी कोशिश करनी है कि पेनिस में इरेक्शन रहे, पूरा डिस्चार्ज हो जाए, पूरा सीमन निकल जाए, आपको एक टाइम मिले कूल डाउन, कूल ऑफ करने के लिए। कूल डाउन करना बहुत ज़रूरी है। कई बार क्या होता है, एंग्जाइटी इतनी होती है, काम हुआ ख़त्म, बाथरूम भागे। कूल डाउन करो, अपनी स्टिमुलेशन को ऑफ करो, अपने माइंड को कूल ऑफ करो, अपने ऑर्गेजम को एंजॉय करो, अपने फिजिकल नीड्स को एंजॉय करो, अपनी बॉडी को एंजॉय करो। उसके बाद वॉश करो, क्लीन करो, हैंड्स वॉश, हाइजीन और फिर रेस्ट। ज़रूरी नहीं है आपको 2 बार, 3 बार, 4 बार एक साथ करना, ज़रूरी नहीं है आपको जल्दी करना, ज़रूरी नहीं है आपको आधे अधूरे में उठना। तो अगर आप इस तरीके से अपने आप को स्टिमुलेटेड इंटरकोर्स की तरह अपने मास्टरबेशन को करेंगे, अच्छी frequency में करेंगे, प्रॉपर टाइम से करेंगे, बिना डैमेज के करेंगे, तो आपका पेनिस भी हेल्दी रहेगा, मास्टरबेशन बीमारी नहीं बनेगी, आपको जो डिफरेंट डिजीजेज है वो नहीं होगी। इसके अलावा अपने पेनिस पे E R P, exercise, squats, Kegel exercises, good testosterone levels, good body weight, good exercise, ये भी चालू रखेंगे तो आप अदरवाइज भी अपने पेनिस को हेल्दी रख सकते हैं।
अगर आप एंड्रोलॉजी के लिए अच्छा कंटेंट चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब। डाउट्स है कमेंट्स पूछिए, वीडियो को पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए और एक हेल्दी सेक्सुअल लाइफ को एंजॉय कीजिए। मेरी अंदर से इच्छा है कि हर आदमी को अपनी सेक्सुअल लाइफ अच्छी मिले, खुद को एंजॉय करे और अपने पार्टनर को भी एंजॉय करे। तो इसी के लिए हम अपनी वीडियोस बनाते हैं, इसको यूज़ करते हैं, इसको आप तक पहुंचाते हैं। ईडी या सेक्सुअल डिसफंक्शन के लिए कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसका इलाज हमारे क्लिनिक पे अवेलेबल है, आके ले सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो आपको वेल्थ ऑफ इन्फॉर्मेशन मेरे वेबसाइट पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे मिलेगी। सब्सक्राइब कीजिए, आपको काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलती रहेगी। Thank you so much, take care.